unseen passage को कैसे सॉल्व करें। Hey everyone, my name is Anurag Singh. लगभग 20 नंबर का क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछता है unseen passage के ऊपर, और जो बच्चे इसके ऊपर प्रैक्टिस नहीं किए रहते हैं उनका ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में छूट जाता है। तो मैं इस वीडियो में कुछ टिप्स बताऊंगा, अगर उन टिप्स को आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप 20 मार्क्स बहुत कम टाइम के अंदर गेन कर लेंगे। तो सबसे पहले पेपर में आता भी है, unseen passage ही रहता है पहला और दूसरा क्वेश्चन, तो आप unseen passage का ये टिप्स फॉलो करिएगा। आई गारंटीड यू दैट आप क्वेश्चन पेपर को देखते ही आप आंसर को लिखना स्टार्ट कर देंगे अगर आप इन रूल्स को फॉलो करते हैं तो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और 20 मार्क्स कैसे लाना है आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं। टिप नंबर वन ये है कि रीड द पैसेज क्विकली। बहुत तेज़ी से आपको क्वेश्चन पढ़ना होता है, जो पैसेज पैराग्राफ में लिखा हुआ है उसको आप बहुत तेज़ी से पढ़िएगा। उसके बाद उसके अंदर का जनरल आइडिया फाइंड आउट कीजिएगा। जनरल आइडिया मतलब कि असल में वो unseen passage कहना क्या चाहता है। तो पहले आपको तेज़ी से एक बार पढ़ना है पैसेज को, और पढ़ने के बाद आपको उसका जनरल आइडिया फाइंड आउट करना है। दूसरा काम क्या करना है, फिर एक बार धीरे धीरे स्लोली रीड करना होता है, और स्लोली रीड करेंगे आप तो उसका सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या असल में इस पैसेज के अंदर या फिर, अ, इस unseen passage के अंदर क्या लिखा हुआ है। तो पहले आपको क्विकली पढ़ना है, फिर धीरे धीरे आपको स्लोली पढ़ना है। तीसरा को बात आप मतलब तीसरी टाइम आपको क्या करना है कि क्वेश्चन देखना है, अच्छे से क्वेश्चन देखिएगा आप। जब आप क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन में आपको आंसर आसानी से मिलने लगे, मिलने लगेगा। मतलब जैसे ही आप पहला और दूसरा काम करेंगे, मतलब आप रीड करेंगे क्वेश्चन को, और जो पैसेज होगा उसको रीड करेंगे तो आपको क्वेश्चन पढ़ते ही उसका आंसर आपको पता चल जाएगा और आपको आंसर ढूंढना भी नहीं पड़ेगा ज़्यादा। तो आपको ये करना है, पहले पैसेज को एक बार आसान तेज़ी से पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद उसको धीरे धीरे रीड करिएगा, तो आंसर आपको क्वेश्चन के पढ़ते ही आंसर आपको मैच आउट कर जाएगा। तो और ये 20 नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और ये बहुत आसान भी है 20 नंबर लाना। बस आप इस रूल को फॉलो करिएगा और ग्रामर सेक्शन सबसे पहले आप unseen passage को ही करिएगा एग्जाम में। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। ऐसे बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।